हेलो दोस्तों, क्राइम पर कंट्रोल करने के लिए पुलिस की स्थापना हुई है। पुलिस की एक स्पेशल वर्दी होती है और यूनिफॉर्म होती है। उस यूनिफॉर्म को देखकर हम पहचान जाते हैं कि ये पुलिस है। पुलिस को स्टेट की एजेंसी भी कहा जाता है। यानी गवर्नमेंट यदि अपराधों को नियंत्रण करना चाहती है तो उसके लिए गवर्नमेंट ने एक एजेंसी स्थापित की है। उस एजेंसी का नाम है पुलिस। तो पुलिस एक प्रकार से गवर्नमेंट की अभिकर्ता है, दे आर एजेंसी और agent of the police state, state की एजेंसी है। और जैसा राज्य सरकार कानून बनाएगी उन कानूनों को, यानी स्पेशली दांडिक कानूनों को एग्जीक्यूशन करने का काम, यानी उन दांडिक कानूनों को इम्प्लीमेंट करने का काम पुलिस को दिया हुआ है। अब पुलिस की अपनी एक वर्दी होती है, अधिक, अधिकांश आप लोगों ने खाकी वर्दी देखी होगी। और पुलिस राज्य का विषय है। यदि हम संविधान में देखें तो संविधान में केंद्र सरकार और राज्य सरकार के विषयों को बांट दिया गया है। पुलिस जो विषय है वो राज्य को दिया हुआ है। हालाँकि केंद्र के पास भी अपनी पुलिस, पुलिस होती है, सीआरपीएफ और केंद्रीय सुरक्षा बल बीएसएफ वगैरह होते हैं, लेकिन specifically law and order situation maintain करने के लिए राज्य को ही पुलिस का काम दिया गया है। तो राज्य सरकार पुलिस की यूनिफॉर्म तय करती है और राज्य सरकार ही पुलिस का वेतन, पुलिस की नियुक्ति, ये सब तय करती है। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पुलिस की वर्दी को देखकर, मतलब यूनिफॉर्म को देखकर हम कैसे पहचान सकते हैं कि ये कौन सी पुलिस है और इसकी क्या रैंक है। आपको पीछे एक वीडियो, एक पिक्चर दिख रहा है, इस पिक्चर को भी आपको साथ-साथ देखना पड़ेगा ताकि आप इस पूरे लेक्चर को आप समझ सकें। आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल लॉ Easy में, और इस चैनल में हम कानून को आसान भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। आज इसी श्रृंखला में हम समझने वाले हैं पुलिस की वर्दी यानी यूनिफॉर्म देखकर हम पुलिस की रैंक को कैसे पहचान सकते हैं। आपके सामने जो पिक्चर दिख, दिख रहा है उसमें दो रोज हैं। पहली जो रो है वो आईपीएस रैंक बता रहा है, सीधे केंद्र सरकार द्वारा जो यूपीएससी एग्जाम देकर जो पुलिस कैडर में जाते हैं उनकी नियुक्ति कैसे होती है, और नीचे वाला जो रो दिख रहा है वो राज्य सरकार की पुलिस किस प्रकार प्रमोशन प्राप्त कर करके रैंक को प्राप्त करती है। तो हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में चलते हैं, सबसे पहले नीचे से ऊपर की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले हम राज्य में देखें, जब आप पुलिस की वर्दी देखें, खाकी वर्दी देखें और उसकी स्लीव, स्लीव मतलब जो वहां पर यदि कोई भी पट्टी नहीं दिखती है तो आप समझ लीजिए कि वो कांस्टेबल है ना, सबसे लोवेस्ट रैंक रहती है जिसपे वहां पर कोई पट्टी नहीं होती है। और जहां पर लाल कलर की इस प्रकार की पट्टी दिख जाए आपको स्लीव पर, तो ये सीनियर कांस्टेबल हो जाते हैं। एक कांस्टेबल हो गए और उसके ऊपर हो जाते हैं सीनियर कांस्टेबल। और जब आप इसी तीन पट्टियां देख लें, लाल कलर की तीन पट्टियां स्लीव्स पर देख लें, बाहों पर देख लें, वर्दी की बाहों पर, तो ये हेड कांस्टेबल हो जाते हैं। और हेड कांस्टेबल आगे चल के जब प्रमोट होते हैं तो वो सब इंस्पेक्टर बनेंगे, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, जिसमें वर्दी पर एक स्टार आ जाएगा। जब वर्दी पर आप दो स्टार देखेंगे तो ये एसआई हो जाएँगे, यानी सब इंस्पेक्टर हो जाएँगे दो दो स्टार होने पर, और फिर प्रमोशन हो जाता है तो वो इंस्पेक्टर बनेंगे। इंस्पेक्टर पे आपको तीन स्टार दिखेंगे और यही इंस्पेक्टर थाना प्रभारी हो जाते हैं। जब आप देखते हैं कि तीन स्टार लगे हुए हैं तो ये तीन स्टार यानी थाना प्रभारी, जिसे हम एसएचओ भी कहते हैं। एसएचओ मतलब head master of the the थाना, तो इसको हम थाना इंचार्ज भी कहते हैं, टीआई भी कहते हैं। और यही जब व्यक्ति प्रमोट हो जाते हैं और थोड़े स्टार थोड़े से बड़े हो जाते हैं, तीन स्टार ही दिखेंगे, बड़े हो जाते हैं, तो डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट डीएसपी भी कहते हैं या सीएसपी की वर्दी पर आपको दिखेंगे। एडिशनल सुपरिटेंडेंट पर आपको ये अशोक स्तंभ दिखने लगेगा, यानी वो एडिशनल एसपी हैं। और यदि इस अशोक स्तंभ के साथ एक स्टार और दिख जाए तो ये एसपी प्रमोट हो जाते हैं, यानी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। तो ये तो है मित्रों राज्य कैडर से जाने वाले पुलिस की वर्दी को हम पहचानेंगे। अब हम यदि देखें, यदि सीधे आईपीएस यानी यूपीएससी की एग्जामिनेशन देकर इंडियन पुलिस सर्विस जो लोग सिलेक्ट करते हैं, सिलेक्ट होते हैं, उनके इसमें एक स्टार और आईपीएस लिखा होगा, मतलब अभी इनका अपॉइंटमेंट हुआ है और ये अभी ट्रेनिंग में, अंडर ट्रेनिंग, अंडर ट्रेनिंग में ही आईपीएस के साथ में दो स्टार भी हो सकते हैं। अंडर ट्रेनिंग में आई आईपीएस के साथ तीन स्टार जब आपको दिख जाएं तो ये सब अंडर ट्रेनिंग है, मतलब इनकी यूपीएससी एग्जामिनेशन क्लियर हो चुकी है और आईपीएस में ये अंडर ट्रेनिंग चल रहे हैं। और जैसे ये फील्ड पर आ जाते हैं तो आईपीएस के साथ में अशोक स्तंभ दिख रहा है, ये एडिशनल सुपरिटेंडेंट एएसपी, और जब आपको ये अशोक चिन्ह और साथ ही साथ आईपीएस और स्टार दिखेगा तो ये एसपी बनेंगे। ये जो आप देखें सेम वर्दी है, लेकिन इधर आईपीएस नहीं लिखा हुआ है क्योंकि ये प्रमोट प्रमोट होकर गए हैं और ये लोग direct Indian police service select कर, कर गए हैं। इसके बाद आप देखेंगे एक अशोक के साथ में दो स्टार हो जाते हैं आईपीएस, तो ये सीनियर ग्रेड हो चुके हैं, superintendent of police senior grade. और जब आपको ये तीन स्टार दिख जाए तो ये डीआईजी हो जाएंगे। अशोक स्तंभ के साथ तीन स्टार दिख जाए तो डिप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल, जिसे हम डीआईजी कहते हैं। और जब आप स्टार ऊपर देखेंगे और साथ ही साथ ये वाला चिन्ह देख लें और आईपीएस भी लिखा हुआ है तो इंस्पेक्टर जनरल, ये इंस्पेक्टर जनरल मतलब पुलिस महानिरीक्षक हो जाते हैं। और ये सबसे बड़ी रैंक जिसके साथ में अशोक चिन्ह के साथ में ये वाला आपको मोनो दिखने लग जाए तो ये डीजीपी हो जाते हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। और director general of police police राज्य पुलिस में सबसे बड़े पुलिस अधिकारी होते हैं, इसे पुलिस महानिदेशक कहा जाता है। तो यह है मित्रों पुलिस की वर्दी या यूनिफॉर्म देखकर किस प्रकार हम पहचान सकते हैं कि उनकी रैंक क्या है। I hope you enjoyed this lecture. Kindly subscribe YouTube channel Law Easy. Thank you so much.